हेलो बच्चों वेल्कम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब लोग आज की वीडियो में आप लोग के लिए कार्पोरेट एकाउंटिंग यानि इंग्वी लिखांकन के मैंने वीडियो डाली हुई हैं सब्सक्राइब कर लिए अगर चैनल पर नाया हूं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए करिएगा और वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करिएगा आएए शुरू करते हैं फैला कोशन है अंशो के निर्गमन पर प्रप्राप प्रीमियम को डैश जाय दिखाया जाता है प्रीमियम रिसीब डॉन इशू अफ शेयर्स इस शोन अन ऐसे साइट अफ दाव बालें लावानी खाते केके देट बक्ष में धिलाभानी खाते के लिवृट पक्ष में तो इस ताह तो को अपनीम में इसे दिखाया जाता होब तो चुकता मूले वो होता है जितने राशी जो शेरोल होता है एंशधारी होता है कंपनी को चुका चुका होता है जैसे कि 10 रुपए का कोई शेयर है उसने 5 रुपए चुका दी है तो वह हो जाता है उसका चुकता मूले अंकित मूले वह होता है जितने का वह एक्चल में शेयर होता है यानि कि जैसे भी का पता है मैंने कि 10 रुपए का शेयर है तो वह हो जाएगा उस शेयर पर जितने रु कुश्चन है अभी कोपक कमिशन निम्कित में से किस आधर पर दे होता है on which of the following basis is underwriting commission payable at the issue price of the shares on the face value of the shares on the market value of the shares call money received on shares अभी कोपक कमिशन होता है अभी कोपक कमिशन होता है वो किस value पर दिया जाता है आंशों के निर्गबन मुले पर अंशों के अंकित मुले पर अंशों के बाजार मुले पर अंशों पर प्रापत या चनारशी पर जो अभी कोपक कमिशन दिया जाता है वो दिया जाता है अंशों के निर्गबन मुले पर at the issue price of the shares यहापक का एक अंसर हो जाएगा option a next question है सभी समता अंशधारी होते हैं all equity shareholders are representative of the company, the owner of the company, lenders of the company, customers of the company question आप से पूछ रहा है जो समता अंशधारी होते हैं equity shareholders होते हों कौन होते हैं company के प्रतिनिधी, company के स्वामी, company के रिदादा या पर company के ग्राहक तो जो समता अंशधारी होते हैं वो company के स्वामी, owner कहलाते हैं अपने पढ़ा होगा अंशधारा के होते हैं shares दो type के होते हैं एक हो जाते है equity shares तो दूसे हो जाते है प्रिफरेंस शेर्स तो जो प्रिफरेंस शेर्स होते हैं सबसे पहले क्या होता है प्लप उनको दिया जाता है लाभाश उनको दिया जाता है और जो समताश धारी होते हैं उनको लाभाश बाद में दिया जाता है उनकी डिविडेंट बाद में दिया जाता है और उनकी जो रे आपको कोशन आप से पूछ रहा है जो अधिकार अंश होते हैं उनका आशाय क्या होता है कंपनी की विक्रिताओं को निरुमित किया जाता है कंपनी के संचालकों को निरुमित किया जाता है कंपनी के विद्यमान अंशधानियों को निरुमित किया जाता है सबसे पहले समय ले कंपने के पाशा सीमाने में लिखी होती वो हो जाती है authorized capital उसकी उसकी बाद आती है issue capital आती है चुकता पुंजी आती है paid up capital आती है result capital आती है कई तना की होती है तो यहाँ पर जो आपकी authorized capital है उसका जो भाग निर्गमित नहीं किया जाता इशू नहीं किया जाता आफ्षक्ता पढ़ने पर उसे issue किया जा सकता है तो यह ज़ब shares तो सुखी जाते है तो हो जाते है अधिकार अरश तो पहले निर्मित किया जाता है नहें डिवित किया एकाउंद को चॐते हैं कर काई होते हैं किसेे और तरीके से सिφायं होती है उसका पाश्में पेरेशन दिया जाता है तो वहाँ पर ख्याती खाता। गूर्वेल्ट अधुन फेलेगा। जो आपशनी गए। इस question है प्रतिभूती premium का प्रियोग नहीं किया जा सकता security premium cannot be used to pay dividend to the shareholders to issue bonus shares to the shareholders to return of the preliminary expenses of the company to return of the discount on issue of debentures यहाप question पूछ रहा है जो प्रतिभूती premium होता है security premium होता है उसका प्रियोग कहाँ नहीं किया जा सकता सदस्यों को लाभाश का भुखतान करने के लिए निर्गमन पर शुट को अफ्रिकित करने के लिए तो जो प्रतिभूती premium होता है security premium होता है उसका यूज दो नहीं किया रह सकता वो dividend देने के लिए जब shareholders को dividend दिया जाता है तो वो security premium कि राश इसे नहीं दिया जा सकता तो यहापका एक answer हो जाएगा option A next question है अंशो की निर्गमन पर दे commission की दर अधिक नहीं होनी चाहिए the rate of commission payable on the issue of shares should not be more than from 2%, from 3%, from 4%, from 5% question पूछ रहा है जो अंशो की निर्गमन पर दे commission होता है उसकी दर किसी अधिक नहीं होनी चाहिए तो इसका केक टांसर हो जाएगा option D 5% next question है हरड किये गए अंशो की पुनल इर्गमन पर प्राप्टलाब को किस खाते में हस्तान तरिक किया जाता है in which account the profit received on reissue of forfeited shares is transferred share premium account, capital reserve account, forfeiture account, share forfeited account तो question आप से पोछ रहा है जो अंशो का हरड कर लिया जाता है आपने बढ़ा होगा कि जब कोई shareholder, कोई अश्धारी, किसी भी राशी का जो वांगी जाती है उसका भुकता नहीं कर पा रहा है किसी आशना का तो क्या किया जाता है उसके अंशो को वापस ले लिया जाता है उसे कहते हैं अंशो का हरड करना उसके बाद उसे दुबारा रियशू कर दिया जाता है पुना रियमित कर दिया जाता है तो उससे जो लाप राप्त होता है उसे किस खाते में हस्ता अंश करते हैं अंश प्रिमियम खाते में, पूजी संचय खाते में हरड खाते में या फिर अंश हरड खाते में तो इस था का जो profit होता उसे transfer किया जाता है capital reserve account में फूजी संचे खाता जहाब का एक transfer हो जाएगा option B और अगर उसमें से कुछ अंश ऐसे भी हैं जो हरड किये गया थे लेकिन उन्हें पुरा रगमित नहीं किया जा रहे ऐसे कि अगर 100 अंश हैं जिनें इनका हरड किया गया है इसमें से 50 अंश ही पुना रमित करे गये हैं रेशू किये गये बागी के 50 जो shares होंगे रेशू नहीं किये गये हैं तो इस तहा कि जो shares होते हैं उनकी जो value आती है उनकी जो मनी होती है उसे capital reserve में transfer नहीं किया जाता बलकि वो forfeiture account में ही रहती है उसे चिठे में जो आपका balance sheet बनती है उसके liability side में दिखाया जाता है next question है निमकित में से किसे आर्थे चिठे के दायतित पक्षमी नहीं दिखाया जाता which of the following is not shown on the liability side of a balance sheet of a company authorized capital, issued capital, paid up capital, reserve capital कोशन पूछ रहा है जो आर्थे चिठे आप बनाते हैं balance sheet बनाते हैं को जो liability side होता है उसमें क्या नहीं दिखाया जाता है अधिकत मुझी, निर्मत मुझी, चुकता पूझी, संचित मुझी तो अधिकत मुझी authorized capital जिसे के कमने शुरू की जाती है वो भी दिखाया जाती है issued capital अधिकत मुझी में से कितने capital को issue कर दिया गया है वो भी दिखाया जाता है चुकता पुजी इशूर्ट का कितना भाग प्राप्थ हो गया है वो हो जाती है पेड़फ कापटल उसे भी दिखाया जाता है जो संचित मुझी होती रुस्ताफ कापटल होती है तो जो भी आपकी जो निर्मित की जाती है पुजी तो उसका पुरा भाग एक साथ नहीं लिय आजाता जनता से उसमें क्या होता है पने पढ़ा होगा कि दरो और कोुछ जो होता है जिसमें से साथ उपए के टाइम पर कुछ प्राप्लम आ जाती है तो तब उस पुझी का यूज़ कर लिया जाएगा तो वो हो जाती है संचित पुझी या फिर रिजर्ब कापिटल तो इसे क्या होता है अपका आर्थी चिठे में नहीं दिखाया जाता तो यहाँ पका एक तांसर हो जाएगा option D आज की वीडियो में इतना ही बलतहिने इस वीडियो में कुछ और नए कोशनस के साथ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा चैनल पे नए हो तो सबस्काइब करिएगा नोटिफिकेशन बिलको जुरौन करिएगा जिससे जो भी वीडियो में डालू उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जदा सदा फिर्ट सा शेयर करिएगा थैंक यू